हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं अशोक और आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel A K official stenography series में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट लेके आया हूँ। दोस्तों, इस डिक्टेशन में आपको विराम चिन्ह, कोमा और शब्द शुद्धि के बारे में भी बताया जाएगा। दोस्तों, यह डिक्टेशन राजस्थान High Court, विधानसभा, SSC, SSB, BSF, CRPF, CISF, ITBP, NTPC, railway और भी ऐसे बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं जिनमें यह डिक्टेशन डिक्टेट की जाती हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई डिक्टेशन मिल सकें। दोस्तों, आप लोग अगर स्टेनो सीखना चाहते हैं तो उसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप लोग वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं।
डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। आज दुनिया एक मुश्किल दौर से गुजर रही है। विराम। इससे उबरने के लिए देश विदेश की सारी संस्थाएँ कई मोर्चों पर परस्पर सहयोग कर रही है। विराम। संघर्ष के इस समय में पूर्व राष्ट्रपति और भारत रत्न डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की यह बातें मानव जाति के लिए एक मार्गदर्शक की तरह है कि यह धरती ही एकमात्र उपग्रह है, कोमा, जहाँ जीवन संभव है, कोमा, मानव जाति को इसकी रक्षा और संरक्षण का दायित्व निभाना ही होगा। विराम। उनका जीवन भी प्रकृति के संरक्षण की दिशा में हमें काफ़ी कुछ सीख देने वाला है। विराम। उनकी पुण्यतिथि का इस अवसर पर रोज़मर्रा के जीवन में उनकी बुद्धिमत्ता का स्मरण और अंगीकरण ही उस महान आत्मा के प्रति सच्ची श्रद्धांजलि होगी। विराम। 27 जुलाई 2015 को शिलोंग में कोमा भारतीय प्रबंधन संस्थान में creating a liveable a planet earth विषय पर उन्होंने विकास की जदोजहद में पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र को हो रहे नुकसान के प्रति आगाह किया था। विराम। डॉक्टर कलाम ने सबसे पहले 2 नवंबर 2012 को चीन में पेइचिंग फोरम में इस ओर ध्यान आकर्षण किया था कि धरती को रहने योग्य बनाए रखना कितना ज़रूरी है। विराम। उन्होंने कहा था कोमा हमें एक रमणीक धरा के लिए वैश्विक दृष्टि विकसित करनी होगी। विराम। मानव जाति के लिए इससे अधिक कल्याणकारी कुछ नहीं हो सकता। विराम। उनके इस स्वप्न को साकार करने के लिए यह आवश्यक है कि हम चीज़ों को दोबारा उपयोगी योग्य बनाने कोमा अपशिष्ट प्रबंधन कोमा ऊर्जा दक्षता कोमा धरती को रहने योग्य बनाने के प्रति लोगों को शिक्षित करने अथवा अन्य संगत कदम उठाने के लिए अपने प्रयास बढ़ाएँ कोमा ताकि इसे विश्व दृष्टि को अमली जामा पहनाया जा सके। विराम। आधुनिक समय की जटिलताओं के समाधान और भारत को 21वीं सदी का अग्रणी देश बनाने के प्रयास तेज करने के लिए हमें समस्या का समाधान करने की कला सीखनी होगी कोमा ताकि वह विकराल रूप में धारण कर ले। विराम। समकालीन और भावी चुनौतियों का समाधान करने तथा भारत को विकासशील से विकसित देश बनाने की दिशा में मिसाइल मैन के नाम से प्रसिद्ध डॉक्टर कलाम के विचार राष्ट्र के लिए हमेशा प्रासंगिक बने रहेंगे। विराम। अंतरिक्ष विज्ञान एवं तकनीकी क्षेत्र में उनका योगदान सदैव अविस्मरणीय एवं अतुलनीय रहेगा। विराम। सेमिनारों में डॉक्टर कलाम का यह सामान्य व्यवहार था कि वे सभी को अपने कार्य के प्रति मूल्य सत्यनिष्ठा कोमा सिद्धांत के गौरव के साथ कार्य करने की प्रतिज्ञा दिलाते थे कोमा जो बेहतर समाज के निर्माण के लिए व्यक्तियों को मूल्यांकन के लिए प्रेरित करती थी। विराम। जैन मुनि आचार्य महाप्रज्ञ के साथ लिखी गई उनकी पुस्तक।
परिवार एवं राष्ट्र मूल्य आधारित समाज निर्माण के लिए प्रेरित करती है। विराम। जो भारत को एक महान राष्ट्र बनाने का मार्ग प्रशस्त करती है। विराम। लोकतांत्रिक मूल्यों के लिए डॉक्टर कलाम ने राजनेताओं से अपील की थी कि वे देश के टिकाऊ विकास के लिए राजनीतिक परिपक्वता का परिचय दें और इसे व्यवहार में भी लाएं। विराम। डॉक्टर कलाम ने कहा था कि राष्ट्रीय विकास के मुद्दों के समाधान के लिए सभी को साथ मिलकर काम करना चाहिए। विराम। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है। दोस्तों, अगर आप लोगों को हमारे वीडियो पसंद आया है तो आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि प्रतिदिन आपको नई नई डिक्टेशन मिल सकें। थैंक यू दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।